तुलार असिवारो 21 मार्च विरस्पती बार का दिन असलेशान चत्र में बुद्ध के परभाव के साथ दिन की सुर्वात बुद्ध आपके भागे का स्वामी है जो आज आपकी कुली में सुर्ज और राहू के साथ गोचर कर रहा है बुद्ध का सुर्ज के साथ बुद्धादित राजियोग और बुद्ध का राहू के साथ जीवन में तरक्की का उनती का सौभागे का और समृद्धी का औसर प्रदाम करने का सुन्दर योग और संजोग बन रहा है आज आपकी कुली के सतंभाव में विरस्पती का गोचर लगन के ऊपर विरस्पती की दृष्टी भाग्यस्थान में चंद्रमा का गोचर और आपकी कुली के पंचंभाव में सनी सुक्रे मंगल की युक्ती ग्रहों की दसा आपकी जीवन में धेर सारी खुसकबरी और आप आपके जीवन में महत्पुन परिवर्तन का सुन्दर औसर परदान करेगा आज का दिन असले सानचत्र के प्रभाव से सुकर्मा योग में आपके हर काम सफल होंगे और आपकी जीवन में बड़ी तरक्की देखने को मिलेगी तुलारासी वारू के लिए समय बरा सुब है आप सम्मान और परिवारिक जीवन में धेर सारी खुसियों की प्राप्ति आज होने वाली है क्योंकि बुद्ध कर प्रभाव है बुद्ध के साथ राभू की युक्ति है वहीं दूसरी तरह पर सनी सुक्रे और मंगल का गोचर एक साथ आपकी जीवन में उत्सा उमंग को बरान का काम करेगा आज आप बड़ी सपलता काम्याबी खुसखबरी की प्राप्ति करेंगे तो तुला रासी वारो चलिए जानते हैं विस्तार से आज का तुला रासी पल जैसरी राम चैह हन्मान ओम स्री हनुमन ते नम संकट से रच्छा करो ही महावीर हन्मान संकट मोचन कर्पानिधान चैह हनमान जैज्य हनमान निष्च प्रेम परतीत यह ने करीश हन्मान ओम्मान सिध्ध करेंगे घंगोण संकучती चर्णकर्पानिधान ययज्षी करेंगे सानकर्स पत c. दिन फागुनमा सुक्लपच की द्वादसीति थी असलेसा नचत्रे सुकर्मा योगे भाग्य साली दिन सौभाग्य साली समय बुद्ध के प्रभाव से जीवन में बड़े परिवर्तन और धे सारी खुसियों का सुन्दर औसर प्राप्थ होने वाला है सुकर्मा योग में से चार गुना ज्यादा आपको सुक है सभग्य और धन परदान करेगा आज का दिन आपके लिए बड़ा भाग्य साली दिन साबित होगा पर आपको दो बातों का ध्यान रखना है राहुकाल एक बचकर उनसक मिनट से तीन बचकर एक तीस मिनट है राहुकाल के दौरान किस अगर आप अपने जीवन में ज्यादा सुक है सभग्य और धन पाना चाहते हैं तो आज उत्तर दिशा की तरफ से या पूरब दिशा की तरफ से दिन की सुरवात करें निस्चिति आपके जीवन में बहुत तरक्की उनक्ति सुक्सम्रिधी की प्राप्ति होगी आज आपके लिए लग्की कलर ग्रीन होगा और लग्की नमर सेवन होगा जिस भी काम को मिहनत से करेंगे वो काम आपके सफर हो जाएंगे क्योंकि आज बुद्ध का परभाव है आपकी कुली में बुद्ध राभू के साथ गोचर कर रहा है साथ ही साथ राभू की द्रिश्टी आज य के सुक भाव में चंद्रमा का गोचर है जबकि सनी के साथ सुक्र की युक्ती है आज आपकी कुली में ऐसा योग बन रहा है जो आपकी जीवन को बदल का रख देगा जिसके परभाव से आपकी जीवन में तरक्की उनती के साथ धन संपत्ती भी आपकी बढ़ेगी आज का परदान करेगा असलिशा नचत्र में आज बुद्ध के परभाव से आप बहुत चलांकी से हर काम को करेंगे आपके अंदर सुक भोगने की गहरी इच्छा होगी आज ये परिवार का भी साथ आपको मिलेगा और जीवन में आप बहुत भाग्य साली भी होंगे असलिशा नचत्र में जब बुद्ध रावु के साथ गोचर करता है तब आपका ब्यक्तित्ते बड़ा सुन्दर होता है परिवारिक संबंद बहुत अच्छे होते हैं जीवन में अनेक परकार का सुक है आप प्राप्त करते हैं और बड़ी उप्लब्धी तरक्की से धन सं पती भी कमाते हैं आप बहुत बुद्धी मानी से काम करते हैं बहुत चलाकी से अपने काम को पूरा करते हैं असलिशा नचत्र का स्वामी बुद्ध जो आपकी कुंड़ी में इस समें आपको बड़ा भाग्य साली बना रहा है बुद्ध के परभाव से साहसे इच्छा सक् सम्रिद्धी और स्वभाग्य का सुख है आज आपको प्राप्ठ होगा असलेशा नचत्रे आपकी जीवन में प्यार और समर्थन परदान करता है असलेशा नचत्र में आप बहुत आत्म विश्वासी और महत्व कांची होते हैं सुख पाने की तिवर इच्छा आपको और भी ज़्यादा काम करने की प्रेणा देता है अपने मिहनत से अपनी जीवन में बहुत कुछ प्राप्ठ करते हैं सफलता काम्यावी सुख है सब अपने बल पर आप प्राप्ठ करना चाहते हैं अपने लचकी प्राप्ती करना दिर् जीवन में परिवर्तन को भी आप स्विकार करते हैं आप बहुत सक्ति साली होते हैं आपकी जीवन में बड़ा परिवर्तन भी देखने को मिलता है आज का दिन सुक्र का प्रभाव आपकी जीवन में अनेक परकार का सुख देगा क्योंकि सुक्र आज सनी के साथ गोचर कर रह मंगल के साथ युक्ति बना रहा है परिवारिक रिस्ता आपका अच्छा होगा जीवन में बड़े परिवरतन भी देखने को मिलेंगे सुक्सव भागे भी आपकी जीवन में बरहेगा और भागे का साथ भी आपको प्राप्त होगा बुद्ध का राभु के साथ गोचा करना सकरात्मक परिवर्तन और सकरात्मक परिनाम की प्राप्ति आपको होगा आपके अंदर बहुत उर्जा होगा अपने प्रयास में सफल भी होंगे नौकरी बैपार के छेतर में बहुत तरक्की उनती देखने को मिलेगा साथी साथे आज ये कोई नया काम सुरू करने के लिए दिन बहुत ही सुब है जो साथ उर्जा से भरपूर आज का दिन आपकी जीवन में धेर सारी खुसियां लाकर देगा कोई महत्पून कार्ज आपके पूरे होंगे आज आप सही निर्णे लेंगे और अपने जीवन में ज्यादा लाब और सुख अरजित करेंगे आज का दिन आपके लिए सवभागी का दिन है आनंद प्राप्त करने का दिन है छोटी मोटी यात्रा भी आपकी होगी और नौकरी में यदि आप बदलाओ चाहते हैं तो आज आपकी इच्छा पूरी हो सकती है क्योंकि नई नौकरी का योग भी आपकी कुली में इस समय दिखाई दे रहा है तरक्की के रास्ते खुलते जाएंगे आप जीवन में आगे बरते जाएंगे समस्या आपकी जीवन की समाप्त हो जाएगी और मन की परसानी दूर हो जाएगी अपने मन को सांत रखें क्रोध से बचें तभी आपकी जीवन में ज्यादा लाब और बड़ी सफलता आपको प्राप्त होगी अपने कारोबार को आगे बराने के बारे में सोचें मिहनस से काम करें आपका कारोबार भी बरहेगा धन भी मिरेगा और चिंता भी आपकी जीव उमंग बना रहेगा और तरक्की 39 से खुशी भी आप राप्त करेंगे और स्टूडेंट के जीवन में बड़ी समस्याओं का समधान भी मिलेगा जो आगे जादा परहाई करना चाहते हैं उनके जीवन में जादा सफलता का योग बन रहा है बहुत सारी परिसानी आपकी धूर होगी नई नौकरी का योग है आपके जीवन में कोई बड़ी उपलब्धी लेकर आएगा अचानक लाब का उसर भी मिलेगा जीवन का भरपूर सुख भी आप प्राप्त करेंगे बैवाहिक जीवन आपका कापी सुखद होगा हर काम को साभधानी से करें हर काम को मिहनत से क ज्यादा धन भी कमाएंगे पहले से ज्यादा सुख भी पाएंगे और पहले से ज्यादा बड़ी सफलता भी आज आपको मिल सकती है आज आपके जीवन में इच्छी सफलता मान समान की प्राप्ती होगी आज का दिन आपके लिए सुब दिन है सभागिसाली योग है अपने मेहनत से, अपने कार चमता से, जीवन में उत्सा से अपने काम को करते जाएं, हर समस्या का समधान होगा, उल्जने आपकी जीवन की दूर होगी, लाप के रास्ते दिखाई देंगे, तरक्की के रास्ते पर आप आगे बढ़ेंगे, आपके काम सफल होगे, परिवार का साथ ह और जीवन में तरक्की से मन में खुसी और जीवन में सुख बढ़ेगा परिवारिक जीवन आपका अच्छा होगा आपके बचों की तरक्की होगी और जीवन में आत्म विश्वास के साथे आप आगे बढ़ते जाएंगे ऐसा योगे आपकी कुली में बन रहा है आपके घर क इस्थिती बेहतर होगी आपके फैसले सही साबित होगी आज ये दिन की सुरवाते सुबह भरम मूरत में चार बच कर पचास मिनट पर आरंब होगा आपके लिए अभिजीत मूरत बारा बच कर चार मिनट और विजेई मूरत दो बच कर तीस मिनट बरा ही लापकारी साबित हो आज आप बड़े भागे साली हैं, बड़े सौ भागे साली योग बन रहा है, हन्मान जी का दर्सन करें, हन्मान जी की पूजा करें, जै स्री राम, जै स्री राम, जै स्री राम, जै हन्मान.